शनिवार को नाकपुर पुलीस और साइबर शाखा के और से बीते एक से देड़ साल में चोरी हुए या गुम हुए मुबाइल धून कर उन्हें मालक को दिये गए मुबाइल ऐसे वस्तु है कि लोग इस बगेर नहीं रहे पाते आशकल मुबाइल यह महत्वपूर्ण बन गया है ऐसे में अगर किसे का मुबाइल चोरी हो जाए या गुम हो जाए तो मानो उनकी जिन्दगी को समय के लिए थम जाती है ऐसे ही कुछ लोगों को नागपूर पुलीस विभाग और साइबर विभाग ने उनकी थमी हुई जिन्दगी फिर से शुरू कर दी नागपूर शहर में बीते एक से देड़ साल में चोरी होए या गुम होए कुल 111 मोबाइल उनके असली मालिक के पास सौब दिये गए जिसके कीमत 32,6,117 रुपए बताई जा रही है ये पहला ही मौका है कि इतनी बड़ी संख्या में चोरी या गुम होए मोबाइल ढून कर वसे असली मालिक को दिया गया शनिवार को पुली जीम खाना परिसर में होए छोटी कारिक्रम में सुनेल फुलारे इनके हातो 111 नागरिकों को फोन वापस दिये गए फोन मिलने पर सभी ने पुलीस का आभार भी मना पुलीस उपायुक्त सुनेल फुलारे ने कहा कि मौबाइल गुम होने की या चोड़ी होने के शिकायद जनता समंदीत पुलीस थाने में या साइबर विभाग में करना चाहिए आगे उन्होंने कहा कि आगा में कुछ दिनों ओनलाइन शिकायत के सुविधा का शुबारम भी किया जाएगा कैमेरा परसन माइकल रामपुरे के साथ अभिशेख पांसी की रिपोर्ट बीस यन्यूज नाखपुर